हेलो फ्रेंड्स वल्कम टू आर यूट्यूब चानल अगर आपने भी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बैल आकन प्रेस कर देता कि आपको हमारे वीडियो का बेट मिलती रहें तो चले शुरू करते हैं इसे के साथ आज का मुमेंट हुए थे किसान तो जो मुमेंट हुए थे उसके रिगार्डिंग तीन चार स्टेटमेंट है आपको बताना है कौन सा सही है पहला है देंडिगो रिवोल्ट इस सेकंड हाफ आफ आफ नाइटीन सेंचुरी गाड़ दी सपोर्ट ओफ इंटेलिजेंसी और मिशनरी तो जो हमारा नील विद्रो हुआ था उनिस्वी सताब्दी में तो उसको इंटेलिजेंस है निकि वो क्लास जो पढ़े लिखो की होती है और मिशनरी जाने की जो रिलिजियस लोग होते हैं तो उनका दोनों का इनको साथ मिला था सेकंड है सोशल बायकोट वाज एन इंपो या पिला मुस्लिम लीडर दिडर डिटन आईसटेपस डोर्टेक भ्रॉटेट फियंदो प्लंडर एंप मुस्टेशन या जो भी लिडर था उन्होंने हिंदों के जो लिट पारत हो रहा था इंदों ग साथ माली सिटेशन हो रहा था तो इसको रोकने के लिए उनने कोई भी हुए थे तो आपको बताना इन में से कौन सा स्टेटमेंट सही है तो इसका सही आंसर है डी बान टून फॉर यानि की थर्ड वाला गलत है बाकी तिन तिनों सही है थर्ड वाले में ऐसा कोई भी निक उन्होंने स्टेप ने लिया था उन्होंने स्टेप लिया था और जो लीडर थे उनका नाम था कुनामद हाजी तो चलिए इसे के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेशन के तरफ क्वेशन नमबर टू तो इसे के साथ बढ़ते हैं है अपने अगले क्या के तरफ करण नमबर फ्री तो कुछ उनीसी स्थाब्दी के सोशल सोश्यो रिलिजियस रिफॉर्मस थे उनके संदर में तीन स्टेटमेंट है वकौताना कौन से सही है पहला है अक्षय कुमार दत अनीश्वर्चंद विद्या सागर वर अगनॉस्टिक यानि कि दुनों लोग अगनॉस्टिक यानि कि न सब्सक्राइब करना चाहिए चलते रहना चाहिए चाहता है सहुधारन अयपन गेव दिक और नो रिलिजियन नो कास्ट एंड नो गॉर्ट फार हुमन बींज एक सहोधरन अयपन थे उन्होंने ये मदलब एक उन्होंने नारा दिया था तो आपका उताना इन में से कौन सा स्टेटमेंट सही है तो इसका सही आंसर है बी वान टू एन त्री यानिकी तीन ही स्टेटमें अधिके उपर कौन साइड और लेक्ट्रिक पार प्रजेक्ट बना है आपको बताना है तो इसका सही अंसर ए अलमती डैम अलमती डैम क्रिश्ण नेंदी के ऊपर बना हुआ है तो चले बढ़ते हैं से एक साथ अपने अगले क्वेशन के तरफ क्वेशन नमबर फाइफ विच अब दीज कैमिकल्स और जम सम्टाइम फावन इन ड्रिंकिंग वाटर रिजांफुल कौन साइन में से कैमिकल जम पाए जाते हैं पीने वाले पानी में जो के काफी हनिकारक होते हैं तो इसका से एंसर एडी अलब दबाव यानि ब्रोमेट ग्रिटिया और नाइट्रेट ये तीनों ही पाए जाते हैं और ये तीनों ही हनिकारक होते हैं मनशों के लिए तो चली से एक साथ बढ़ते हैं अपने लोग क्वेशन के तरफ क्वेशन नमबर सेक्स वाट इस इन नेम ऑफ पोर्शन ऑफ डैम इन कॉंटक्ट विद ग्राउंड डाउंस्रिम साइड डैम का उस हिस्से को क्या कहते हैं आपको बताना है जो की जमीन से जुड़ा हुआता है तो इसका से आंसर है डी हील वो हिस्सा जो जमीन से जुड़ा होता है डैम का तो उसे हील बोलते हैं तो चलिए बढ़ते हैं इसे के साथ अपना अगले क्वेशन के तरह प्रशन नमर सेवन अगर पानी के मुकाबले देखा जाये तो जो पेस्टिसाइड होता हैं उनके बोलिंग पॉइंट कैसी होती है आपका बताना है पॉल्स का सैंसर है अगर पानी से कम्प्यार करें तो इन डोने की जो बोलिंग पोइंट होती है यानि को उबाल की जो एक के चमता होती है वो ज्यादा होती है तो चलिए बढ़ते हैं से के साथ अपने अगले क्वेशन के तरफ क्वेशन नम्बर एट कि विच इस दी लॉंगेस्ट डाम इन इंडिया इंडिया का सबसे लंबा डाम कौन सा आपको बताना है तो इसका से अंसरे भी ही राकुन डाम यह काफी इंपोर्टेंट है चुकिसम बहुत सारे डाम्स बन रहे हैं और काफी कई बढ़ बढ़े डाम प्रोजेक्ट कम्प्लीट हुए से सर्दार्स और डाम हो तो इसलिए यह सब डाम्स वागरा थोड़ा आप लोग असको अच्छ फॉंक्शन ऑफ डाम इट कान वी क्लासिफाइड इंटू हाव मैनि टैग अगर हम डाम के फॉंक्शन को देखें तो डाम कितने तरह से क्लासिफाइड इंग कितने तरह में बाटा गया है आपको बताना है तो उसका सहयां सबस्क्राइड और फाइफ पाच जो यह और डाम होते हैं एक होता है स्टोरेज डाम एक डाइवर्जिंड डाम एक डिटेंशन डेम एक डेबिरीज डाम और एक कॉफर डाम तो चलिए बढ़ते हैं अगले और आखरी क्वेशन के तरफ क्वेशन नम्मर टैन नाचुरल डैम इस नौट क्रिएटिड यूजली बाई तो चार आप्षिन दे रखें आपको होता है कि मतलब किनकी वज़े से नाचुरल डैम नहीं बनते हैं दो तरीके डैम होते एक नाच इसका से यांसरे सी रिवर मियांडरिंग मियांडरिंग का मतलब इससे साप चलता है तो उसको मियांडरिंग मतलब उसको बोलते हैं तो उसी तरह रिवर मियांडर करता है जब किसी हिल से निकलता है तो तो उसमें जो उसमें किसी तरह का नाचुरल डैम नहीं बनता है तो जाने से पहले जो हमारा लास्ट वीडियो थे निजिए स्टेस्ट पर हंडिए नाइंटीन तो उसका जो क्वेशन अब दे था उसका आपको अंसर बता देते हैं तो हमारा क्वेशन अब देट था एक्कॉर्डिंग टू दी उन्याटेट स्टेस्ट जी लॉजिकल सर्वे वाटर हाविंग लेस दिन थाउजन अमल और लीटर अफ टोटल डिस डिजॉल्ड शॉलिड इस तो उन्याटेस्ट जी लॉजिकल सर्वे के मताबिक वह पानी का उत देख लेते हैं आज का इंजेस्ट अस्वे पर हन्रेड एंट्वेंट्टी का जो क्वेशन अब देटेते हैं तो आज का मारा कॉशन अब देढ़ी है वाड इस तूबि डिटी टूबि डिटी क्या होता है आपको बताना है जिसके औप्शन से ए हाउग क्लावडी द वाट अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगाओ तिसे लाइक करें शेर करें और हमारे चानल को जुरूर सब्सक्राइब करें साथी आप हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स से हमारे क्वेशन आफ दे डेक आंसर जरू दें तब तक के लिए थैंक यू फार वाचिंग अन बभावा क्वेशन बयूदें